नमस्कार दर्शकों, मैं ज्योतिष दीपिका आप सभी का Astroyogi Hindi YouTube channel में स्वागत करती हूँ। हर कोई भली भांति प्रकार से वाकिफ है कि 2021 भी 2020 की तरह चुनौतियों से भरा रहा है। 2021 में भी लोगों ने अपनों को खोया है, व्यापार ठप हो गए हैं और नौकरियां भी हाथ से जाती रही हैं। लेकिन 2021 में एक आशा की उम्मीद ज़रूर दिखी है कोरोना वैक्सीन के ज़रिए। इसके साथ ही हर कोई ये जानने को इच्छुक है कि कुछ महीने बाद 2022 हमारे जीवन में प्रवेश कर जाएगा, तो उनकी राशियों पर 2022 का क्या प्रभाव होगा, नई चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा या फिर कुछ गुड न्यूज़ उनको सुनने को मिलेगी, उनका परिवार कैसा होगा, फाइनेंस कैसा होगा और परिवार का सुख उनको मिलेगा या नहीं मिलेगा, वहीं स्वास्थ्य उनका कैसा जाने वाला है, यात्राएं कैसी रहेंगी। इन्हीं सभी सवालों का जवाब देने के लिए एस्ट्रोयोगी आपके लिए 2022 का वर्षफल लेकर आया है। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको सभी सवालों के जवाब मिलेंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। वीडियो के अंत में अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। 12 अप्रैल के दिन राहु वृषभ राशि से निकल के मेष राशि में प्रवेश करेंगे और वहीं केतु तुला राशि में प्रवेश करेंगे। ठीक अगले ही दिन बृहस्पति कुंभ राशि से निकल के मीन राशि में प्रवेश करेंगे, तो वहीं 29 अप्रैल के दिन शनि मकर से निकल के कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। ठीक 12 जुलाई के दिन शनि वक्रीय होकर के मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो ये तो रहा 2022 के गोचर की जानकारी। अब बात कर लेते हैं 2022 में पड़ने जा रहे सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। तो साल का जो पहला ग्रहण होगा वो होगा सूर्य ग्रहण। ठीक इसी प्रकार 25 अक्टूबर के दिन दूसरा सूर्य ग्रहण साल का पड़ेगा और इसका प्रभाव उरल, पश्चिमी एशियाई देशों में देखने को मिलेगा। इसके साथ ही यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका जैसे देशों में भी इसका प्रभाव खासी ज़्यादा रहेगा।
अब जिक्र कर लेते हैं चंद्र ग्रहण की। तो साल का जो पहला चंद्र ग्रहण होगा वो 15 और 16 मई के दिन आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही 8 नवंबर के दिन साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा। ये तो हमने की गोचर की बात और ग्रहण की बात, तो क्यों ना त्योहारों की भी जिक्र कर लिया जाए, क्योंकि त्योहारों के बिना भारतवर्ष अधूरा है और ये तो हो ही नहीं सकता कि भारतवर्ष में कोई त्योहार ना मनाया जाए। तो साल का सबसे पहला जो त्योहार होगा वो होली का मनाया जाएगा और 29 मार्च के दिन होली का त्योहार हर कोई यहाँ पर सेलिब्रेट करता हुआ नजर आएगा। ठीक उसी तरह 2 अप्रैल से लेकर के 10 अप्रैल तक चैत्रीय नवरात्रे मनाए जाएंगे और हिंदू नववर्ष की शुरुआत भी 2 अप्रैल से होगी, यानी कि 2079 की शुरुआत भी 2 अप्रैल से होगी। और अगर बात करें अगस्त के महीने में जो त्यौहार आएंगे वो होंगे 11 अप्रैल के दिन रक्षाबंधन का मनाया जाएगा, वहीं 31 अगस्त के दिन गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जाएगा। ठीक सितंबर के महीने में 26 सितंबर से लेकर के 4 सितंबर तक शरदीय नवरात्रि मनाए जाएंगे और बुराई पर विजय पाने का त्योहार यानी कि दशहरा 5 अक्टूबर का दिन मनाया जाएगा। ठीक उसी तरह पति की लंबी आयु मांगने का यानी करवा चौथ का व्रत का त्योहार 13 अक्टूबर को मनाया जाएगा और 24 नवंबर के दिन दिवाली का पर्व मनाया जाएगा। तो ये हो गई 2022 में सभी त्योहारों का जिक्र। और अब बात कर लेते हैं मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक की कि इनका सभी राशियों का सफर 2022 में कैसा व्यतीत होने वाला है। तो चलिए साल 2022 की शुरुआत सिंह राशि के बाद कन्या राशि से कर लेते हैं। जी हाँ, अब कन्या राशि के जातक भी 2022 में आखिरकार उनके लिए क्या खास है यह जानने को इच्छुक हैं। हर कोई अपने जीवन में सर्वश्रेष्ठ परिणाम पाने के लिए बेताब है। हर किसी के जहन में अपने जीवन को लेकर के एक अच्छे खासे सवाल की लिस्ट यहाँ पर बनी होती है कि 2022 आखिरकार उनका कैसा व्यतीत होने वाला है। इन्हीं सभी सवालों के जवाब देने के लिए एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार आपके जीवन में एक अलग ही यहाँ पर चंद्र राशि पर आधारित आपकी राशिफल तैयार किया गया है, जिसके अनुसार आपके जीवन में सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले आखिरकार 2022 क्या कहलाता है, उसके बाद हम कन्या राशि के जातकों के जीवन में आखिरकार उनका करियर कैसा रहेगा, वित्त कैसा रहेगा, प्रेमी जीवन कैसा रहेगा और साथ के साथ आपका पारिवारिक जीवन कैसा व्यतीत होने जा रहा है 2022 के दौरान। सबसे पहले 2022 का जिक्र कर लेते हैं। तो जी हाँ, 2022 का जन्म कन्या लग्न, ज्येष्ठ नक्षत्र और वृश्चिक राशि में होने जा रहा है। अगर बात की जाए कन्या राशि के जीवन की कि 2022 कैसा जाने वाला है, तो यहाँ पर आपका अनुकूल साबित हो रहा है। हालांकि थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव भी होगा, लेकिन आपके जीवन में कुछ खासी चीजें भी आपका इंतजार करते हुए नजर आ रही हैं। सबसे पहले जिक्र कर लेते हैं बृहस्पति का। जी हाँ, 13 अप्रैल के दिन बृहस्पति मीन राशि में गोचर करेंगे और इसका आपके जीवन में एक खास ही परिवर्तन नजर होता हुआ दिखाई दे रहा है। बृहस्पति का यह गोचर कन्या राशि के 8वें घर में होगा। इसका सीधा सीधा तात्पर्य है कि जो कोई भी व्यक्ति विदेश से व्यापार कर रहा है, इस साल यानी कि इस समय आपको विदेश से फायदा होने जा रहा है। इसके साथ साथ नौकरी पेशे करने वाले जातकों को भी अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा, यानी कि प्रमोशन हो सकती है या फिर पोस्ट थोड़ा सा अपडेट हो सकता है, सैलरी इंक्रीमेंट हो सकती है। इसके बाद अगर जिक्र किया जाए 12 तारीख के दिन यानी कि 12 अप्रैल के दिन राहु का मेष राशि में गोचर क्या कहलाएगा, तो जी हाँ, राहु का दूसरे घर से यहाँ पर संबंध बनेगा कन्या राशि के जातकों के लिए। सीधा सीधा तात्पर्य होगा कि आपके जीवन में वित्तीय संबंधी समस्याएं आ सकती हैं, वहीं आपके पारिवारिक जीवन में भी समस्याएं हो सकती हैं। बेफिजूल की बातों से आप अपने और अपनों से लड़ते हुए यहाँ नजर आ रहे हैं, तो आपको एस्ट्रोयोगी एक सलाह देता है, बेफिजूल की बातों पर ना बहस करिए, ना लड़िए, अन्यथा आपके और आपके अपनों के बीच में दूरियां आ सकती हैं, जिसके चलते आपका मन पीड़ा में जा सकता है। इसके बाद अगर जिक्र किया जाए तो जो बृहस्पति का 29 जुलाई के दिन फिर से गोचर होकर के वक्रिय होने की स्थिति बनेगी, वो आपके जीवन में सीधा सीधा तीसरे घर से तात्पर्य बना रही है, यानी कि संबंध बना रही है। यह स्थिति आपके जीवन में क्या कहलाती है, ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। यह स्थिति आपके जीवन में कॉन्फिडेंस को थोड़ा डाउन करेगी, वहीं आपके जीवन में यह स्थिति कुछ उलझने पैदा करेंगी आपके करियर क्षेत्र में। आपके मन में एक बड़ा ही उबाल आएगा कि आखिरकार जीवन में क्या किया जाए, क्या ना किया जाए। लेकिन जैसे ही आप इस समय को आगे बढ़ाते हुए निकालेंगे, शांतिपूर्वक तो आपके जीवन में फिर से खुशियों की लहर दौड़ेगी। सभी सवालों के जवाब मिलते हुए आप इस टाइम पीरियड को क्रॉस करेंगे और नई चीज़ों को welcome करते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ ही टाइम में आपके जीवन में जैसे ये गोचर वक्री होकर के थोड़ा थोड़ा समय व्यतीत करेगा, यानी कि 10-15 दिन आगे बढ़ेगा, वैसे वैसे आपके जीवन में परिस्थितियां अनुकूल होती चली जाएंगी। तो घबराने की जरूरत नहीं है। एस्ट्रोयोगी आपको सिर्फ यही सलाह देता है। इसके बाद अगर जिक्र किया जाए साल का पहला सूर्य ग्रहण की, तो जी हाँ, सूर्य ग्रहण का भी संबंध सीधा सीधा कन्या राशि के आठवें घर से बन रहा है, जिसका तात्पर्य यहाँ पर आपके जीवन में व्यापारिक वर्ग के लिए बहुत ही खूबसूरत रहने वाला है, क्योंकि आपके व्यापार में वित्त संबंधी चीजें जुड़ने जा रही है, यानी कि आपका बैंक बैलेंस बढ़ता हुआ नजर आएगा। और तो और आठवें घर से संबंध जब सूर्य ग्रहण यहाँ पर कन्या राशि के जातकों का करेगा तो कहीं ना कहीं विदेश यात्रा भी आप कर सकते हैं, जिससे कि आपको लाभ प्राप्त होगा। इसके बाद साल के अगर दूसरे सूर्य ग्रहण का जिक्र किया जाए जो कि 25 अक्टूबर के दिन पड़ने जा रहा है, उसका संबंध भी यहाँ पर थोड़ा सा नकारात्मक साबित होगा, क्योंकि मैंने आपको जिक्र किया है इस साल कन्या राशि के जातकों के जीवन में आठवां, दूसरा और तीसरा घर कहीं ना कहीं एक्टिवेट है। तो साल का दूसरा सूर्य ग्रहण दूसरे घर से संबंध कर रहा है। इसके चलते आपके जीवन में आपकी सेहत खराब हो सकती है और तो और आपके पार्टनर की भी सेहत खराब हो सकती है। पार्टनर से बेफिजूल में ना उलझिए, अन्यथा भुगतना आप ही को पड़ेगा। आपका पार्टनर नाराज होकर आपसे दूरी बना लेगा, जिसके चलते आपके पार्टनर की भी सेहत खराब हो सकती है और आपकी भी सेहत खराब हो सकती है। यहाँ पर आपको एक और एस्ट्रोयोगी की तरफ से सलाह दी जाती है कि शनि और बृहस्पति का छठवें घर से संबंध है, जो कि आपके जीवन में दुश्मनों की तादाद बढ़ा देगा। आपके कार्य क्षेत्र में दुश्मन कुछ ज़्यादा ही होंगे, जिसके चलते आपको आपके जीवन में दुश्मनों को हटा करके सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है अपने करियर क्षेत्र पे, क्योंकि करियर अच्छा रहेगा तभी आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे और अपने परिवार की इच्छाओं को पूरी कर सकेंगे। कहीं ना कहीं खुशहाली भी करियर से ही जुड़ी हुई देखी जा सकती है कन्या राशि के जातकों के लिए। तो बेफिजूल में किसी से भी उलझना यहाँ पर आपको नहीं चाहिए 2022 के दौरान। हालांकि सितंबर तक आप जो भी प्लान करेंगे उनमें कहीं ना कहीं डिले होगा या फिर आपकी योजनाएं सफलतापूर्वक आपके भावी भविष्य में नहीं होते हुए नजर आएंगी। सितंबर के बाद जो कुछ भी आपके कार्य रुके हुए हैं वो आगे बढ़ने लगेंगे और उसका आपको बहुत ही खूबसूरत नतीजा देखने को मिलेगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं साल के पहले चंद्र ग्रहण की। तो जी हाँ, साल का पहला चंद्र ग्रहण 16 अप्रैल के दिन पड़ रहा है, माफ करिएगा 16 मई के दिन पड़ रहा है, जिसका सीधा सीधा सा तात्पर्य होगा आपके चौथे घर से, जिसका रिजल्ट अगर मैं आपको बताऊं कि नतीजा क्या होगा तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपके मन को पीड़ा दे सकता है। और तो और आप मजबूर हो सकते हैं कि किसी से पैसे उधारी लें, हो सकता है बैंक लोन भी हो। इसके चलते आप उस बैंक लोन के वजह से मानसिक तनाव बढ़ेगा। मानसिक तनाव के कारण आपसी मतभेद होंगे, आपकी माता की तबीयत खराब होगी। एक चीज से 100 घाटे, तो आपको सोच समझकर ही यहाँ पर अपने जीवन में इन्वेस्ट करना है पैसा, जिसके चलते आपको किसी भी समस्या का समाधान आसानी से मिल जाएगा। ऊपर से आप किसी से बेवजह उलझेंगे नहीं, माइंड आपका शांत रहेगा, दिमाग शांत होगा, आप अपने परिवार को टाइम दे पाएंगे, आप अपने काम पे फोकस कर पाएंगे, हर चीज़ का सॉल्यूशन आपके पास होगा। तो इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपको सोच समझकर ही जीवन में डिसीजन लेने हैं। अगर बात की जाए साल के दूसरे चंद्र ग्रहण की, जो कि पड़ेगा 8 नवंबर के दिन, तो ये कहीं ना कहीं राहत आपको देते हुए जाएगा। जी हाँ, यदि कोई भी पर्सन अपनी हायर एजुकेशन के बारे में अब्रोड जाने का सोच रहे हैं तो ये साल उनके लिए अनुकूल होगा। इसके साथ साथ साल का आखिरी चंद्र ग्रहण जो प्रेमी जोड़े हैं उनके लिए भी अनुकूल रहेगा। अगर कोई विवाह की योजना बना रहा है तो ये समय होगा उन योजनाओं पर विचार विमर्श करने का। इसके साथ ही जिन पति पत्नियों में पहले तनाव उत्पन्न हुआ था तो इस दौरान एक खूबसूरत टाइम उनके जीवन में आता हुआ नजर आ रहा है। तो कहने का मतलब होगा साल का आखिरी चंद्र ग्रहण आपको राहत के साथ देगा। तो आइए अब जिक्र कर लेते हैं साल की वित्तीय संबंधी कन्या राशि का कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा और प्रेमी जोड़ों के लिए 2022 कैसा व्यतीत होने वाला है। क्योंकि हम जिक्र कर चुके हैं लगभग कि 2022 कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा व्यतीत होगा। तो अब शुरुआत कर लेते हैं पारिवारिक जीवन से। जी हाँ, कन्या राशि के पारिवारिक जीवन आखिरकार 2022 में कैसा व्यतीत होगा। जी हाँ, कन्या राशि के जातकों के लिए अगर चर्चा की जाए कि आखिरकार पारिवारिक संबंध उनके जीवन में कैसे होंगे, तो यहाँ पर सीधा सीधा तात्पर्य आपके जीवन में उतार चढ़ाव से होगा। हालांकि यहाँ पर सबसे बढ़िया जो गोचर आपके जीवन में देखा जा रहा है वो होगा बृहस्पति का मीन राशि में, जो कि होगा 13 अप्रैल के दिन। जी हाँ, यह गोचर आपके जीवन में कहीं ना कहीं आपके और आपके अपनों के बीच में तालमेल करता हुआ नजर आ रहा है। आपके बहन भाई आपको सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं इस गोचर के दौरान आप लंबी दूरी यात्राएं भी करेंगे, जिनका फल आपको मिलेगा ही मिलेगा और आपकी उन्नति को देखते हुए आपके और आपके परिजनों के बीच में खुशी का माहौल दौड़ेगा। अगर जिक्र किया जाए यहाँ पर साल के दूसरे गोचर की, यानी कि 12 अप्रैल के दिन जो राहु का मेष राशि में गोचर होगा, वह कहीं ना कहीं यहाँ पर तनाव की स्थिति पैदा कर रहा है, क्योंकि राहु का इस दौरान जो संबंध होगा वो सीधे सीधे 8वें घर से होगा और केतु तीसरे घर में विराजमान रहेंगे कन्या राशि के जातकों के जीवन में। तो कहीं ना कहीं मैं कह सकती हूँ कि यहाँ पर आपके और आपके परिवारजनों के बीच में लड़ाई झगड़ों के संबंध बन सकते हैं। तो इस दौरान खास बात आपको जो जहन में रखनी है वो होगी कि बेवजह बातों पे ना उलझिए, क्योंकि इसके चलते आपके और आपके अपनों के बीच में तनाव की घड़ी उत्पन्न हो सकती है और यह तनाव इतना ज़्यादा होगा कि इस बार आपको कोई भी प्लैनेट ना बचा पाए। घबराइए मत, प्लैनेट डेफिनेटली चेंज होते हैं और आपको बचाते हैं, लेकिन फिर भी अपनी समझ से अगर आप उस बिगड़ी हुई उलझन से भरी हुई सिचुएशन को संभाल पाएंगे तो ये आप ही के लिए मुनाफा देते हुए आगे बढ़ते हुए जीवन में सुखमय जीवन व्यतीत करेंगे अपने परिवार के साथ। तो जब यह स्थिति आपके जीवन में आएगी तो कहीं ना कहीं आपको धैर्य के साथ काम लेना है, अपने परिवार को आगे बढ़ाना है सलाह मशवरा करते हुए। बेवजह बातों पे ना उलझिए, जिसके चलते आप अपने जीवन में खुशहाली का माहौल बनते हुए देखेंगे। अब अगर जिक्र किया जाए साल के एक बड़े फेर बदलाव की, तो जी हाँ, बृहस्पति का यहाँ पर 29 जुलाई के दिन वक्रीय होकर के यानी वापसी होकर के जो अपना रिजल्ट देगा कन्या राशि के जातकों के लिए, तो कहीं ना कहीं यह परिस्थिति आपके जीवन में जो पहले घटित हुई थी, पारिवारिक जीवन में उलझने पैदा हुई थी, यह स्थिति आपके जीवन में एक रिलैक्सेबल रहेगी, यानी कि शांतिपूर्वक फिर से पारिवारिक जीवन में जो भी उलझने पैदा हुई थी, मनमुटाव पैदा हुआ था, वो सब रिजॉल्व हो जाएगा। अब अगर जिक्र किया जाए सबसे सबसे खूबसूरत गोचर के बारे में, तो जी हाँ, वो खूबसूरत गोचर होगा 30 अप्रैल के दिन शुक्र का। जी हाँ, शुक्र का यहाँ पर मीन राशि में जो मिलन होने जा रहा है वो आपके जीवन में और आपके पारिवारिक जीवन में मंगल कार्य की वजह लेकर के आपके जीवन में आने वाला है। जी हाँ, पारिवारिक खुशियां आप मनाते हुए नजर आएंगे। संतान की तरफ से आपको सुख मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।
क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए नजर आएंगे। हालांकि शुक्र यहाँ पर आपके हाथों से पैसा जरूर लेकर जाएगा, लेकिन खुशियां लेकर आएगा, खुशियों की सौगात लेकर आएगा। अब अगर जिक्र किया जाए यहाँ पर कि आखिरकार सोच समझकर चलने वाली बात आपके लिए है क्या, सोच समझकर सिर्फ और सिर्फ आपको फैमिली की जो यहाँ पर टिप दी जा रही है वो होगी दिमाग को शांत, आगे बढ़िए। सिर्फ ये टिप आपके जीवन में अपनों के बीच में खुशियां लेकर आएगी। इस चीज को फॉलो करिए बेफिक्र होकर के। और अब अगर जिक्र किया जाए यहाँ पर फैमिली से हटके, यानी कि प्रेमी जोड़ों के लिए आखिरकार साल 2022 कैसा जाएगा कन्या राशि के जातकों के लिए, तो इसका जिक्र भी साथ के साथ हम कर ही लेते हैं। फिर बात करेंगे करियर की और उसके बाद वित्त की। तो चलिए अब जिक्र कर लेते हैं प्रेमी जोड़ों के लिए कन्या राशि आखिरकार 2022 कैसा व्यतीत कर रही है। जी हाँ, साल 2022 प्रेमी जोड़ों के लिए काफ़ी उत्तम समय रहेगा। जो कोई भी इस टाइम में अपने विवाह की योजना बना रहे हैं तो जी हाँ, यही वह साल है जहां पर आप अपने प्रेमी के साथ भावी भविष्य में खुशहाली का टाइम जीवन व्यतीत करते हुए नजर आ रहे हैं। तो देरी किस बात की, अपनी योजनाओं को सफल करने के लिए ये साल सबसे ज़्यादा बेस्ट होने जा रहा है। इसके साथ ही यह साल आपकी परीक्षा का भी साल होगा, यानी कि आपको अपने पार्टनर से लॉयल्टी टेस्ट देना होगा जिसमें आप खरे उतरेंगे ही उतरेंगे। लेकिन यहाँ पर तीसरे व्यक्ति की इन्वॉल्वमेंट आपके जीवन में कहीं ना कहीं आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो एक विश्वास का संबंध होता है, भरोसा होता है, वो कहीं ना कहीं टूट सकता है। तो ये आपको देखना है कि आप अपने जीवन में उस तीसरे व्यक्ति को कितना ज़्यादा हावी कर रहे हैं और ये सिचुएशन आपके रिश्ते पर क्या असर डालेगी। सोच समझकर ही अपने जीवन में इस चीज़ को डिसीजन लिए और अपने लाइफ में उनको आने दीजिए, यानी कि जो सेकंड पर्सन यानी कि आपके पार्टनर के अलावा होंगे। दूसरी बात यहाँ पर जो पहले से ही प्रेमी जोड़े हैं या फिर जो शादीशुदा जीवन में संबंध बना रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, उनके लिए यह समय अनुकूल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति का जो गोचर होगा 13 अप्रैल के दिन मीन राशि में, वो सीधा सीधा कन्या राशि के सातवें घर में संबंध बना रहा है, जो कि मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकता है, यानी कि मतभेद, मनमुटाव पैदा कर सकता है, जिसके चलते आपके और आपके पार्टनर में दूरी आ जाएगी। हालांकि सेपरेशन या डाइवोर्स जैसी कोई सिचुएशन नहीं रहेगी, लेकिन मानसिक तनाव बहुत ही ज़्यादा हो सकता है।
बेफिजूल की बातों पे ना उलझिए, छोटी छोटी बातों को अवॉइड करिए, इग्नोर करिए, यानी कि आंखों से अलविदा कह दीजिए कि जैसे मैंने देखा ही नहीं। ये सलाह एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार आपके लिए दी जा रही है। अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो फायदा आप ही का होगा। अब अगर साल के दूसरे गोचर की बात की जाए, यानी कि राहु का गोचर कैसा होगा कन्या राशि के जातकों के लिए, तो कहीं ना कहीं ये गोचर भी आपके लिए सामान्य स्थिति दे रहा है। लेकिन जो 29 जुलाई के दिन बृहस्पति का वक्रीय होकर के गोचर है, फिर से ये स्थिति शादीशुदा जीवन में खराब कर देगा, यानी कि कुछ अच्छे खासी फल आप अपने जीवन में नहीं देखोगे। वही मानसिक तनाव, वही रोजाना का बहस झगड़ा। और जो शनि का यहाँ पर 12 जुलाई के दिन अपने स्थान पर फिर से वापस आ जाना वक्री होकर के, ये स्थिति भी आपके लिए अनुकूल नहीं है। तो अब सवाल आता है, आखिरकार कन्या राशि के जातकों के लिए फैमिली लाइफ ठीक है, बट जो पति पत्नी का संबंध है वो कब ठीक रहेगा? मिसअंडरस्टैंडिंग ही इतनी गोचर दे रहे हैं। तो जी हाँ, यहाँ पर 24 नवंबर के दिन जब बृहस्पति मार्गी होंगे तो समझ जाना आपके जीवन में सब कुछ समाधान हो गया है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में फिर से खुशियों की लहर दौड़ आई है, आपका दिल झूम उठा है, अपने पार्टनर के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करते हुए नजर आएंगे, क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए नजर आएंगे, यात्राएं कर सकते हैं अपने पार्टनर को लेकर के, क्योंकि बृहस्पति का मार्गी होना आपके लिए कुछ ज़्यादा ही फायदेमंद साबित हो रहा है। और इस दौरान प्रेमी जोड़े भी अपने पार्टनर के साथ खुशहाली वाला जीवन व्यतीत करते हुए नजर आएंगे। और तो और अगर बात की जाए जो 14 मई के दिन बुध का यानी बुध ग्रह का परिस्थिति होगी, वो भी आपके लिए कहीं जाकर के इतने टाइम से जो तनाव उत्पन्न हो रहा है उनमें राहत की सांस लेकर आएगी। और इस दौरान जो कोई भी यानी कि 14 मई के दिन और इसके बाद आने वाले समय में जो निसंतान है वो अपनी संतान का आने वाले जीवन में भावी भविष्य में देख सकते हैं कि योग बना हुआ है। आप विचार विमर्श करके प्लान कर सकते हैं, क्योंकि बुध की यह स्थिति आपके जीवन में संतान का सुख देगी। तो ये रही साल 2022 के कन्या राशि के जातकों की गणना आपके राशिफल के अनुसार। अब जिक्र कर लेते हैं आखिरकार करियर कैसा रहने वाला है कन्या राशि के जातकों का। जी हाँ, नौकरी पेशे वाले जातकों के लिए आखिरकार कन्या राशि क्या फल देगी 2022 में? तो कहीं ना कहीं कन्या राशि के जातकों के लिए उतार चढ़ाव वाला साबित हो रहा है 2022, जिसके चलते तनाव एक हाई स्टेज पर आपको दिखाई देगा अपने जीवन में, क्योंकि लंबे अरसे से जो लोग सोच रहे हैं कि हमें जॉब चेंज करनी है, जॉब चेंज करनी है, तो उन लोगों को एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार एक सलाह दी जाती है कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, सितंबर और अक्टूबर, इन महीनों में आपको जॉब चेंज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये महीने आपके लिए थोड़े से कठिन साबित हो सकते हैं। इसके अलावा जो लोग व्यापार जगत में हैं उनका व्यापार थोड़ा सा ठंडा हो सकता है, यानी कि पैसा आते हुए नहीं दिख रहा है। और तो और यहाँ पर सबसे बड़ा जो फेर बदलाव होगा वो आपके जीवन में कश्मकश वाला नजर आ रहा है नौकरी पेशे वाले जातकों के लिए। 13 अप्रैल के दिन जो बृहस्पति मीन राशि में प्रवेश करेंगे, इसका सीधा सीधा संबंध कन्या राशि के जातकों के लिए सातवें घर से होगा, यानी कि सातवां घर पार्टनरशिप का होता है। तो यहाँ पर आपको आपके पार्टनर के साथ ही आगे बढ़ के योजनाएं बनानी चाहिए अपने व्यापार के लिए कि इसको आगे कैसे बढ़ाया जाए, नई जो डील्स होने वाली हैं उनको कैसे अपने जीवन में भली भांति प्रकार से सफलतापूर्वक लेकर आया जाए। वहीं इस दौरान नौकरी पेशे वाले जातकों के लिए भी अच्छा समय रहेगा। लेकिन जब राहु 12 अप्रैल के दिन मेष राशि में गोचर करेंगे तो कहीं ना कहीं कन्या राशि के आठवें घर से संबंध बनाएगा, वहीं तीसरे घर से केतु। तो ये जो राहु केतु का योग है वो कहीं ना कहीं पीड़ादायक रहेगा आपके जीवन में, क्योंकि आप इस समय गलत डिसीजन ले सकते हैं व्यापार जगत में, जिसका अच्छा खासा भारी नुकसान आपको देखने को मिल सकता है। वहीं जो लोग नौकरी कर रहे हैं वो नौकरी ढूंढने में असफल रहेंगे। अब बात आती है कि आखिरकार सफलता कब मिलेगी, तो जी हाँ, जब शनि 12 जुलाई के दिन वक्रीय होकर के दोबारा से अपने स्थान पर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे तो ये स्थिति सीधे सीधे छठे घर से संबंध बनाएगी और आपको नौकरी में अच्छे रिजल्ट देगी, यानी कि नई नौकरी मिल सकती है, प्रमोशन मिल सकता है, सैलरी इंक्रीमेंट हो सकती है। वहीं जो लोग व्यापार कर रहे हैं उनके लिए भी खासी अच्छी परिस्थिति ये रहने वाली है। जो परिस्थिति बिगड़ेगी वो बृहस्पति की दोबारा से वक्रीय के समय गुजरेगी, जब 29 जुलाई के दिन ये स्थिति आपके जीवन में बनेगी। फिर से थोड़ा सा फेर बदलाव, व्यापार का थोड़ा सा हल्का होना आप महसूस कर पाएंगे।
साल के अंत की अगर बात करें तो जो बृहस्पति मार्गी होकर के आपके जीवन में प्रवेश करेंगे नवंबर के दिन, यानी 24 नवंबर को, तो ये परिस्थिति एकदम से अनुकूल रहेगी। यानी कि जो आपने कड़ी मेहनत की है पूरे साल में, उसका अब आपको फल देखने को मिल सकता है। प्रमोशन हो सकती है। व्यापार जगत में और व्यापार को बढ़ाने के स्रोत आपके जीवन में बढ़ सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य सीधा सीधा है, साल की शुरुआत मध्य थोड़ा सा कठिन प्रद रहेगा, साल का अंत खूबसूरत रहेगा। ये रही बात करियर की। अब जान लेते हैं यहाँ पर आखिरकार वित्त कैसे रहने वाला है कन्या राशि के जातकों के लिए। वित्त संबंधी 2022 कन्या राशि के लिए उत्तम साबित हो रहा है, लेकिन यहाँ पर सोच समझकर चलने की आवश्यकता आपको एस्ट्रोयोगी एक सलाह के रूप में दे रहा है। जी हाँ, एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार साल 2022 में कन्या राशि के जातकों के लिए कहीं ना कहीं पैसे हाथ से ज़ाया होंगे। और तो और यहाँ पर एक खास सलाह भी दी जाती है कि अचल संपत्ति में बहुत ही ज़्यादा सोच समझकर ही आपको इन्वेस्ट करना है। पैसे बचाकर ना रखने की बजाय आपको जो एस्ट्रोयोगी के ज्योतिष एक ही सलाह देते हैं कि कहीं ना कहीं आप इन्वेस्ट कर दो अचल संपत्ति में, ताकि आपको इसका रिजल्ट भावी भविष्य में काफ़ी ज़्यादा अच्छा नज़र आए, यानी कि आपकी पूंजी और ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आएगी। लेकिन विचार सोच समझकर ही आपको करने की सलाह भी दी जाती है। इसके साथ साथ अब जिक्र किया जाए कि आखिरकार यहाँ पर गोचर आपके जीवन में क्या खास रंग लाते हैं, तो जी हाँ, 13 अप्रैल के दिन जब बृहस्पति मीन राशि में गोचर करेंगे तो सीधा सीधा संबंध सातवें घर से बना रहा है। इसका तात्पर्य होगा पैसे के साथ साथ आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी, यानी कि लोग आपको पूछेंगे कि आखिरकार ये पर्सनैलिटी है क्या। और तो और आपकी प्रशंसा भी आपके पीठ पीछे लोग करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ ही यहाँ पर जब शनि 29 जुलाई के दिन यहाँ पर बृहस्पति के साथ संबंध बनाएंगे, जब बृहस्पति 29 जुलाई के दिन वक्रीय होंगे और कहीं ना कहीं 12 जुलाई के दिन शनि भी वक्रीय होंगे, तो ये परिस्थिति असमंजस में रहेगी कि आखिरकार आपके जीवन में क्या खास होने जा रहा है, क्या आपको अपने पैसे कहीं अचल संपत्ति में इन्वेस्ट करना है या फिर व्यापार कोई और आपको अपने जीवन में खोलना है या फिर उसमें इन्वेस्ट करना है, व्यापार आखिरकार कैसे बढ़ाया जाए। तो ये टाइम पीरियड, ये दौर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेंटली कह सकते हैं कि परेशान करने वाला रहेगा, लेकिन आपको इसका जवाब आने वाले टाइम में जैसे ये समय बीतेगा उसका मिलता हुआ आपको नजर आएगा। एक अच्छी जगह पर आप अपने पैसों को इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन ये जो मैंने आपको टाइम पीरियड बताया है 12 जुलाई से लेकर के 29 जुलाई का, इस टाइम पीरियड में कहीं पे भी एक मोटा अमाउंट ना इन्वेस्ट करिए। इस टाइम को जाने दीजिए, जैसे ये टाइम बीतेगा आपके जीवन में खूबसूरत टाइम आएगा जहां पर आपकी क्षमता सोच विचार करने की इतनी ज़्यादा अच्छी होगी कि आपको अपने पैसे कैसे दुगना करना है ये कर पाएंगे, सही डिसीजन ले पाएंगे। रहा सवाल यहाँ पर 12 अप्रैल के दिन जब राहु मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो इसका क्या संबंध होगा? तो जी हाँ, सीधा सीधा संबंध यहाँ पर 8वें घर से होगा और केतु तीसरे घर से। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आप विदेश के थ्रू पैसा अपने जीवन में ला सकते हैं। जो लोग व्यापार कर रहे हैं विदेश से उनको लाभ होगा, और जो कोई भी योजना बना रहा है कि चलो अब समय आ गया है विदेश में नौकरी ढूंढते हैं, तो ये उत्तम समय साबित होगा। अगर मैं शनि की परिस्थिति आपको बताऊं तो शनि छठे घर से संबंध बना रहा है। यह परिस्थिति अनुकूल तो होगी, लेकिन बेवजह किसी से उलझने की नहीं आपको सलाह दी जाती है इस समय में। सबसे खूबसूरत अगर मैं आपको टाइम पीरियड की गणना बताऊं तो बृहस्पति का वक्रीय होकर के जब 24 नवंबर के दिन होगा, यानी कि मार्गी हो जाएंगे बृहस्पति, वो परिस्थिति आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगी। तब आपको लगेगा कि हाँ, सारे साल की कड़ी मेहनत का रिजल्ट अब हमारे हाथों में है वित्त के रूप में। और जब यहाँ पर 10 मई के दिन बुध अपने जीवन में यानी कि प्रवेश करेंगे गोचर के समय, तो ये स्थिति बिजनेस जो कर रहे हैं उनके लिए बहुत लाभदायक रहेगी। बिजनेस के नए स्रोत खुलेंगे, पैसे इन्वेस्ट होंगे, जिसका रिजल्ट आप आज नहीं लेकिन कुछ टाइम बाद एक अच्छी अमाउंट में देखेंगे। तो ये थी कन्या राशि के जातकों की वित्त संबंधी गणना। अब जिक्र कर लेते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए आखिरकार एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार खासी टिप क्या रहने जा रही है। यदि आप साल 2022 में आंकड़े के पेड़ को पानी देते हैं तो कन्या राशि के जातकों के लिए एक अच्छा फायदेमंद साबित होगा। वहीं गणेश की पूजा करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद आपके लिए हरी फल और सब्जियों का सेवन करना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लाभप्रद साबित हो रहा है। अगर आप अपने भाग्य को बलि करना चाहते हैं तो माँ लक्ष्मी के दर्शन करने आपके लिए कुछ ज़्यादा ही लाभकारी रहेंगे। अब जिक्र किया जाए कि आखिरकार कन्या राशि के जातकों के लिए लकी रंग कौन से होंगे, तो जी हाँ, हरा रंग और सिल्वर आपके लिए साल 2022 में लकी साबित हो रहे हैं। इसके बाद लकी नंबर होंगे 5 और 6।
तो ये थी गणना हमारे एस्ट्रोयोगी ज्योतिष अनुसार साल 2022 की मेष राशि से लेकर के मीन राशि के सभी जातकों की। यदि आप अपने जीवन से जुड़ी किसी भी समस्या का समाधान जानना चाहते हैं तो अभी के अभी दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि Astroyogi Hindi YouTube channel के माध्यम से आपको समाधान मिल सके। अगली वीडियो के लिए आप थोड़ी सी प्रतीक्षा करिए, तब तक के लिए नमस्कार।
Astroyogi, India's #1 live astrology app.